Daily current news में अभी की खबर है, Vaquita Porpoise हो सकता है विलुप्त। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय व्हेलिंग आयोग यानी आईडब्ल्यूसी ने लुप्तप्राय Vaquita Porpoise के लिए विलुप्त होने की चेतावनी जारी की। यह पहली बार है जब संस्था ने ऐसी चेतावनी जारी की है। संस्था के अनुसार वाक्वीटा की आबादी एक दर्जन से भी कम होने का अनुमान है। समुद्री जानवर और गंभीर रूप से लुप्तप्राय वाक्वीटा दुनिया का सबसे छोटा पोर्पोइज है। ये मैक्सिको की कैलिफोर्निया की खाड़ी का मूल निवासी है। चलिए जानते हैं Vaquita Porpoise के बारे में। तो यह दुनिया का सबसे दुर्लभ समुद्री स्तनपायी है। इसका वैज्ञानिक नाम फोकेना साइनस है। इसकी ऊंचाई पाँच फीट तक होती है और इसका iucn status क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। इसका निवास समुद्र में है, केवल उत्तर कैलिफोर्निया की खाड़ी में ये पाया जाता है। आईडब्ल्यूसी की वैज्ञानिक समिति ने एक रिपोर्ट में बताया कि 2015 और 2018 के बीच वाक्वीटा की आबादी में तिरासी फीसद की गिरावट आई है और इनकी कुल संख्या केवल नौ या दस रह गई है। इनकी आबादी में गिरावट का एक कारण अवैध गिलनेट प्रथा को माना जा रहा है। संस्था के मुताबिक वाक्वीटा के मुख्य निवास स्थान में गिल नेटिंग पर प्रतिबंध को पूर्ण रूप से लागू करने से लाभ मिल सकता है। चलिए अब ये जान लेते हैं कि गिल नेटिंग क्या है। तो गिल नेटिंग मछली पकड़ने की एक विधि है जिसमें गिल नेट का उपयोग किया जाता है। गिल नेट जाल की एक दीवार की तरह होती है जो पानी में लटकती है। ये जाल आमतौर पर मोनोफिलामेंट या मल्टीफिलामेंट नायलॉन से बना होता है। और आखिरी में बात अंतर्राष्ट्रीय व्हेलिंग आयोग यानी आईडब्ल्यूसी की। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में व्हेलिंग के प्रबंधन और व्हेल के संरक्षण हेतु जिम्मेदार वैश्विक निकाय के रूप में की गई थी। ये एक अंतर सरकारी संगठन है जिसमें वर्तमान में दुनिया भर की अट्ठासी सरकारों की सदस्यता है। आईडब्ल्यूसी का कानूनी ढांचा व्हेलिंग के नियमन के लिए अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन है और आईडब्ल्यूसी के सभी सदस्य इस कन्वेंशन के हस्ताक्षरकर्ता हैं।